मस्ते दोस्तों, मेरा नाम अर्चन है, आज मैं आपके लिए एक नया कुश्चन ला रहा हूँ दोस्तों, पहला कुश्चन है, if the cost of one apple is five rupees, then what will be the cost of three apple? दोस्तों, अब हमें ये वाला कुश्चन दिया गया है, कि एक apple पांस रुपय का है, तो तीन apple की कीमत कितनी होगी? दोस्तों, अब हम इसको solve करते हैं, दोस्तों, one apple की कीमत कितनी है? पांस रुपय, तो फिर one apple की five rupees लिखते हैं, apple, दोस्तों, इसकी कीमत five rupees है, दोस्तों, अब हमें two apple की कीमत बताना है, दोस्तों, हमने two apple हमने अब लिख लिया है, दोस्तों, अब इसकी कीमत हमें कैसे बता चलेगी दोस्तों, हम five plus five करके दिखते हैं, five plus five is equal to ten होता है, तो फिर हम ten लिख देते हैं, यह दे दिखो दोस्तों, यह सही हो गया है, क्यूंकि one apple five रुपे का था, तो फिर five plus five ten होता है, दोस्तों, अब हम three apple की कीमत कितनी होगी, अब हम यह पता करते हैं, थरी, एपल, दोस्तों, अब हमें इसके भी कीमत कैसे पता चले की, दोस्तों, इसके भी कीमत हमें कैसे पता चले की, इसका अंसर हम ऐसे दून दिते हैं, दोस्तों, एक ऐसे भी होता है, पहले मैं आपको, आपको सिखा दूं कैसे होता है, five plus five plus five fifteen, दोस्तों, इसमें five जोड दिंगे, तो फिर fifteen हो जाएगा, fifteen is equal to fifteen, दोस्तों, एक और ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे तो बहुत मुश्किल हो गया है, यह आप ऐसे कर सकते हो, three, five जा fifteen, या five, three जा fifteen, into three fifteen, दोस्तों, आपको यह जी के कुश्चन, एक कुश्चन अच्छा लगा है, तो फिर लाइक, कुमेंट, शेयर और सब्सक्राइब, जरूर करें, और सब्सक्राइब करना ना भूले, और कर दी, और सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा ना वीडियो के नीचे, उसको प्रेस कर दीना, बाई बाई दोस्तों,